तो चलिए हम लोग शुरू करते हैं इस क्लास को बहुत ही तरीके से तो इसमें हम लोगों ने क्या-क्या चर्चा की है हाड़वेर के जितने भी कंपोनेंट है इन पर चर्चा के तो उमीद करते हैं कि आपके दिमाग में बन गई होगी कौन-कौन से चीजे हमारे हाड़वेर के अंतरगत आते हैं ठीक है तो सबसे पहले हम हाड़वेर का सिस्टम यूनिट को अगर ओपन करें तो सिस्टम यूनिट आपको कुछ इस प्रकार से दिखेगा ठीक है तो इसमें हम थोड़ा से बेसी कॉंसूट के बारे में समझेंगे कि आखिर हाड़वेर में हम लोग रखते क्या है तो उन सभी चीजों को बहतरी तरीकी से समझेंगे फिर एक चीज़ को बढ़िया से डिस्कस करेंगे करते रहे हैं कि यहां पर देखेगा यह तावर है आपका टावर के अंदर कर देखेंगे सबसे पहले यहां पर लगा हुआ है कि यहां पर आपकी क्या है CD-ROM है CD-ROM के साथ में hard disk life है और यहाँ पर बहुत सारी छोटी-छोटी cables दिख रही होगी यह cable क्या है यह आपके SMPS से निकलती है और यहाँ पर बहुत सारे switch लगे होते हैं इन cable के माधियम से आपके जितने भी करण होते हैं इसका पुछच्व मोड पावर सप्लाइ सब्सक्राइब कम्हिचर में मतलब computer में जितने भी पार्ट लगे हैं जितनी पावर काउसटा होती है वो क्या करता है उतनी power को उस computer में पहुंचाता है सब्सक्राइब करने ओ겁े त्सक्राइब पर या केबल कनेक्शन जितने भी चीज़ें हम जोडते हैं उन्हें क्या बोलते हैं प्रियूग करते हैं यहां पर फैन लगाते हैं जिससे क्या हो आपका सिस्टम ठंदा रहे ठीक है तो चलिए उमीद करते हैं आपने एक मसीन के बारे में देखा होगा अब हम चीजों को डिसकस करते हैं इसके अंतरगर क्या क्या चीजे लगी होती है ठीक है तो सबसे पहले हम लोग बात करेंगे क्या करते हैं और इसके इए यहां पर किया करते हैं एक रखो Probर को के और आन करते हैं फर यहां पर क्या होते हैं आफिक कियो क्याते हैं जिसंद तो हता है आप की नहीं में तो हम क्या करते हैं यहां से कनेक्टर आपको अपने कंप्यूटर की अगर कुछ अपग्रेड करना है उसकी प्रोसेसिंग थोड़ा सा बढ़ाना है कुछ कार्य तरिक्त करने हैं तो यहां पर आपको अवसकता पड़ेगी थोड़ी सी रैम बढ़ाने कि आपका प्रोसेसर अगर गेम को सपोर्ट करता है तो ठीक है तो आप क्या करेंगे थोड़ी सी रैम भढ़ा लेंगे तो यहां पर दो रहा क्राफिस नियाकर लगा सकते हैं साथ इसाथ में आपको ग्राफिस काड़ किया सकता होगी तो आप यहां पे PCI Slot में ग्राफिस काड़ भी लगा सकते हैं जिससे आपको नया मदरबोर्ड या प्रोसेसर प्रोसेस करना नहीं पड़ेगा यानि कि आप क्या कर सकते हैं यहां से चीजों को PCI Slot से अपने चीजों को अपग्रेड कर सकते हैं तो क्या बनता है कि जो मदरबोर्ड होता है उसमें अगर उसको अपग्रेड करना चाहते हैं तो किस लॉट में हम कोई भी डिवाइस लगाएंगे अगर ग्राफिस काड़ अपडेट को connect करने के लिए आपके क्या होते हैं सिस्टम होता है उसमें बहुत सारे connector होते हैं जहां फोल्केस में क्या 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 यह मिलीगाbat अपको USB capable देखने को मिले harat देखने को मिलेगा फीज़ी और क्या है इसलोट के साथ में पहले की जो ओल्ड गंप्पुटर हुआ करते थे दो कलर होते थे घ्रीन होता था हई और क्या करते थे कीबूर्ड और मौस को अटास करते थे ठीक है तो सलॉट यहां पर आपको देखने कर देखेंगे लेकर यहां से अनुद क्या कर सकते हैं लगा सकते हैं तो इतने होते हैं जहां से आप क्या करते हैं इन पूट आउर्पूट डिवाइस को कनेक्ट करते हैं तो उमीद करते हैं यहां तक की कोई दिक्कत नहीं होगी तो आपने मदरबोर्ड के बारे में समझाओंगा थोड़ा बहुत आपको बेश्क जानकारी हो चुकी होगी कि अब एक चीज के बारे में हम डिसकस करते हैं ठीक है तो मदर बोर्ड का एक क्या होता है मुखी कंपोनेंट होता है ठीक है तो यहाँ पर जो चीजे लिखी है इन पर थोड़ा सा ध्यान मत दिजिएगा हम आपको बेसिक चानकारी बहुतरी तरीके से समझा रहे हैं उसको क् पॉइंट लिखे हुए है इन पर थोड़ा सा आप पढ़ लिजेगा ठीक है लेकिन हम वही चीज बोल दे रहे हैं आप उनको समझेगा क्या होता है जो आपका मदर बोर्ड होता है आपके कंप्यूटर का जो सिस्टम यूनिट होता है उसका एक मुख्य पार्ट होता है ठी देखा होगा परिवार का जितने भी सदस्य को क्या करती है एक साथ लेके चलती है ठीक है सभी सदस्यों को एक साथ लेके चलती है जितने भी बच्चे है सभी का खयाल करती है बराबर देती है तो इसी तरीके से आपके कंप्यूटर में लगा होता है तो जितनी भी मिलद में म Adapt US कॉंभात कमें तुम्हात करें, सिस्टम को ढबग्रेड करने стор लिए जैसे आपका ग्राफिक्स काड हो गया हम ग्राफिक सब्सक्राइब लगा सकते हैं बहुत सारे कि होती और क्या होता है इसमें एक रोम लगी होती है यह सब चीजों पर हम डिसकस करेंगे आगे चलके एक चीजे आएंगी पस मदरबोर्ड के बारे में थोड़ा सा कहानी बता रहें एक सीमाउस बैटी लगी होती है जो क्या करती है जब कंप्यूटर को हम बंद कर देते हैं वार सब्कूर के नाम पर सब्सक्राइब कहानी सोन लिए लगी है यहूद पहुंचाती सब्सक्राइंट सब्सक्राइब करें तौन विए कांगजिए कि ऑपकी मेubby सब्सक्राइब पूलते हैं और जो डिवाइस में डेटा को ट्रांसफर करने के लिए आपस में जो डेटा टांसफर करते हैं एक इस्थान से दूसरे स्थान से मधर बॉर्ट से हाड़ डिस्के बीस में और पहुत इस उते हैं तो ऐहां पर बी जाने के लिए तो यहाँ पिछाने के दिया deform की मुखने है वहते हैं प्रक्षी जानते हैं ठीक है तो उमीद करते हैं चीजे समझने आए होंगी, फिर क्या है आपका audio slot से ठीक है तो आप क्या करते हैं, साथ-साथ में अगर आपको microphone input करना है तो microphone input करने के लिए एक jack होता है 3.5 mm का jack होता है जिसमें हम क्या करते हैं, पना हेड़फवब को कनेट कर डेते हैं जिससे क्या होते हैं आपका fourteen में जाने लगते हैं साथ साथ में आपका विजीए एक पॉर्ट होता है क्या है तेटा को कनेट करते हैं कि मौनीटर को मौनीटर में डेटा टांस्फर करने लिए ने के लिए किम इतनी सारी केबल का प्रियोग करते हैं फिर मदर्बोर्ड का जो आकार होता है तो आकार क्याधार पर हम इसको कई कंडी सन वे जैसे हमारा ATX है इसके साइज क्याधार पर ilsका वे इनका नाम करट किया गया है hao कि उसी के आदार पर आपके केस रहा किया करने के लिए कि आपका कोई भी सिस्टम ले लेंगे कोई नहीं उसक्सक्राइब होती हैं लिए व्हांट देए जाता है तो आप कोई भी मदरबूरूरूर्ड लगाएंगे तो जहां पर आपको जगह मिलेगी आप वहां पर क्या करेंगे करेंगे टिक्क है चलिए उमीद करते हैंकों यह चीजे mdrboard के के बारे में समयने हैं आया होते हैं अगला क्या है इंकर वह प्रीच बाती हैं टो Triple C कमपनियां बनाती मैं स्कतिक्ष रोग ऑर क्या है mdr गूँ नहीं है असुस हो गया गीगाबाइट हो गया मैक्रो प्रोसेसर बनाती है और बाकी जो कंपणिया केवल मदर बोर्ड बनाती है माइक्रो प्रोसेसर वो करते हैं और इसके बाद में आपके कंप्यूटर में इस्टाल करते हैं ठीक है कंप्यूटर के बारे में मदर बोर्ड के बारे में बेसिक कहानी से उम्मीद करते हैं कुछ चीज़ों में आई होगी एक इमेस बनेगी आपके दिमाग में अब इससे रिलेटेड चीजों को हम ल का यहाँ पे क्या होता है यह एक प्रकार की पावर सप्लाई होती है छो क्या करती कंप्यूटर के अन-Electronic कि चलिए तो बहुत ही वेतरी तो उमीद करते हैं सभी चीजे समझ में आ रही होंगी आपको बहुत अच्छे से तो यहाँ पर पावर सप्लाई की बात करें तो यहाँ पर उर्जा आदान पर्दन ठीक है अब कर रहे हैं संप डारेक्ट एसी करेंट को किसमें करता है एसी करे मतलश में कालाव करता है। क्या किसमें करता है इसका काम क्या होता है और यहां बी स्फ्लाइग यहां में कौन से यहां पर जैसे देखिए गा कि यह आपके सौकेत है तो इस सौकेट में स्विच्छ विज्छ शितुष्च में सितने पाउर सप्लाई जाना है उस ही के आधार आपके अधार हाड़्वेर बने होते हैं हैसे 72 में आपको यह केबल पाउर के लिए लगाना है रोम में आपको यह केबल लगाना है पाउर सप्ट्राइ। प्रदान करता है ठीक है तो इसका मतलब क्या होता है । इसका FULL है Ka kep resection का मतलब क्या होता है जैसे ही माल लेते हैं आपकी प्रआफ़ साप्लाय तो क्या करता है यह आपने अंदर के अइकाथ comepoint नेंट होते हैं क्या करते ख़रते खराप कर लेते और आगि कि जो कंप्यूटर होता है आपके कंप्यूटर के अंदर पाउर सप्लाई को बादित होंगे जिससे आपके जो अदर उपकर लगे हुए सकते हैं जिससे का होता है इसकी जो हीट होती है वहीट का होती है वह हीट क्या होती है बाहर निकल जाती ठीक है चलिए आगे बढ़ते हैं आगे क्या कह रहा है कि मदर बोड पे इसे होते हैं उनको बोलते हैं जहां पर हम क्या करते हैं कोई हाड़वेर अटेस्ट करते हैं उन्हें क्या बोलते हैं जैसे आपका PCI क्या होता है इसका फुल फॉर्म पूस्ट लेता है क्या है क्या है पेरिफेरल कंपोनेट इंटर करें के लिए क्या करते हैं हैं है एक स्पेंसन कार्ड क्या होते हैं कि बाधना चाहते हैं अपने कंप्वोटर को अफ्ग्रेड करना चाहते हैं तो कि लगाते हैं जैसे आपको ग्राफिस काड अपने कंप्यूटर के अच्छा करना है तो ग्राफिस लगा सकते हैं अच्छा नेट्वर्क शुश्ख करना है तो आप क्या कर सकते हैं? लगा सकते हैं सभी चीज़े होती है साथ साथ में आप क्या कर सकते हैं और भी अप्ग्रेड करना चाहते हैं तो आप अप्ग्रेड यहां से कर सकते हैं ठीक है आगे है आपका PCIe Slots तो PC इसका मतलब क्या होता है अब इसका नाम ही हो गया क्या एक्सप्रेस का मतलब है जो यह क्या करते हैं और जैसे PCIe Slots तो आई है लेकिन साथ साथ में इसके साथ में हर चीज़ में अप्ग्रेशन होता जैसे आपका USB आये तो USB यह टाइप करने के लिए तो उसी परकार यहां पर भी क्या है PCIe Slots आया होगा फिर PCIe कर दिया गया यानि कि इसमें भी हम क्या करते हैं सेम चीज़ों को लगाते हैं लेकिन डेटा को और अधिक तेज से प्रभावी तरीके से फ्लो करने के लिए ठीक है अगला कह रहा है तो RAM Slots में क्या करते हैं अपने जो motherboard होते हैं उसमें क्या करते हैं रैम लगाते हैं ठीक है रैम जो होती है आपकी में मेमोरी होती है मुक्की मेमोरी होती है तो RAM को लगाने के लिए इसके सिर्यल टेक्नोलोजी होती है इसमें क्या करते हैं जो आपकी हार्ड़ इस होती है मत्राइटा लेक्रादा ना है तो इसके लिए साटा पोर्ट से हम क्या करते हैं साटा केबल होती है और साटा केबल होती है बहुत पहले हम एटीए केबल यूज करते थे उसी एटीए केबल को हमने क्या किया सीरियल यानि की पैरलर यानि की पैरलर एडवांस टेकनलोजी अटाइस्मेंट फिर हमने क्या किया साटा कर दिया SIRIAL ADVANS TECHNOLOGY ATTECMENT में हम लोगें ने convert कर दिया ठीक है तो हम लोग अभी वर्तमाल समय में SATA Cable यूज़ करें और SATA Cable के साथ में SATA Cable का क्या करते हैं जो हमारी drive है motherboard है motherboard में एक port होता है आपकी हार्डेस में port होता है उनसे क्या करते हैं? कर देते हैं और होते हैं अ क्या बंता में ट्रांफ़र करने के लिए एक माध्यम बनता है कि यह साटा केबल ठीक है साटा इसमें कौन-कौसे काते थे एत инт ये साटा और क्या है पलता ठीक है तो encontramos कर दो फिर पाटा यूज किया पाटा यानि कि पैरलर टेक्ट टेक्टो एडवास टेक्नोलोजी अटेजमेंट लोगों यह उसका च्छिजरी यूज करना चुरू किया अगला है तो साटाप पॉड्ट के बारे में समझ में आगया हो यूस्भी पॉड्ट क्या होते तो यूस्भी जो जो मदर्बोर्ट होता है उसमें यूद्ध यूद्ध पॉर्ट पर जोडने के लिए जिससे एक्टरनल डिवाइस को क्या कर सकते हैं यानि कि connect करना चाहते हैं अबने कंप्यूटर से जो यस्भी के आधारित हैं जैसे आक़े यस्भी केवल हो गई आप फोन भी करना तो वहां पर बताते हैं कि वार्लेस डिवाइस जो ब्लुटूथ वाले होते हैं और जो आपके इस पर होते हैं तो इन पर होते हैं उन्हीं से क्लेक्ट हो जाते हैं तो इन सब इंटर्णेट करने के लिए हम यूड करते हैं तो किस चना से जानते गमेंट कर दोड़े करें लुगा सानवल का वस्ते इंट्रेंट करते के लिए किसका प्रियोग करते हैं समक्ति क्यों रही हो कि तो सभी लोग यृष्ट मैं करते रही है ठिक है, कमेंट करते रहे हैं आप लोगों कि कमेंट नहीं आ रहे हैं कमेंट ओप पॉट पढ़ा अब यूस्भी पोट के बारे में थोड़ा साउर बता दे तो पहला यूस्बी वर्जन नहा था यूस्भी वर्जन वन पॉइंट जीरो आया था इस टेंडर जिसे यूस्ट वब सब्सक्राइब करता है तो यह से काफी तेजी हुई जैसे आपके वरज़न तुजी टेकनलोजी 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 और फाइवी टेकनलोजी तेकनलोजी व्हाइव ऐसे मल्टिपल गुना जो है अप्ग्रेड हो रहा है ठीक है तो यहां पर देखिए का वन में बारा एंबी थी चार सो असीम भी हो गई से लिए पुरम के यहां पर अगे बढ़ते हैं अगला क्या करना है अगला है अगला है आडियो पर आडियो कर सकते हैं नेटीवर्ट को करेक्ट करने के लिए नेटवर्क पॉर्ट का प्रियोग कर सकते हैं जैसे इधरनेट केबल वगेरा और आप इन सभी चीजें से डेटा को करेक्ट कर सकते हैं अब यहाँ पर आपके दो पॉर्ट हैं देखेंगा इने यह बोलते हैं क्या प्याइस टू पॉर्ट ठीक है तो पिस्टू पॉर्ट का प्रियोग हम ग्लूज करते थे किसके लिए नियाम बोलते है Neaf पर्सनलसिटम टूश सिक्स पिन का है कि आपका क्या होता है केबल रहता है जहां पर इसे पिलन होते हैं इसे में पर इ। सब्सक्राइब तो प्रत मैं जिससे क्या होगा अब यह सब्सक्राइब करने लगे तो हमें फालतु में यह करन नहीं बनाने पड़ेंगे यह बनाने पड़ेंगे यह कि इस में पीन àiScraople dışी कॉ अच्पा काम करना बंद करते था कर माउस्या की वहाऊ सिर ठीक है तो फिर्ट की समस्या बहुत होती थी बहुत जादा खराब होती थी तो फिन खराब होने की वज़े से भी ये काम करना बंद कर देता था तो पिन्स खराब हो जाती थी अभी वर्दवान समय में यस्भी यूज करें तो हमें एक्ट्रा बनाने क्या सकता नहीं और इस्ट्रा कमपोनेंड बनाने क्या सकता नहीं पड़ती हैं कि दो कि इसका मतलब होता है इसका काम होता है आपका जो een होता है सिश्टम उनिट से आपको मदरबोर्ड होता है ठीकि यह आपका मॉनीटर हो गया Eğer इसान पूर चोपने होता है इसमें संख्या पूрастा है इसमें कितनी होती है तोटल켜 रिपれない विएई कोक्ता है यहां पर यूजय का का क्या थे का हाइं ते यहां का क्या है कि है को सब्सक्राइब करते हैं तो इस परकार के हम लोग क्या क्या है सिर्याल तो इस प्रकार से सीरीयल पूर्ट है, यहाँ यहाँ हम लोग क्या क्या स्कते Cynthia UCD-C फिर आपके पहला के पर यूस करते थे, हम किसा का practiced करने के लिए प्रेंटर को । कर सबस्थ करने के लिए हम यूज कर थे इन पोर्ट और आ Okey科 लोस्य अश्रीयल dot फिर क्लाइंती थी ट्वी यह क्या चिछला है 55 यह भिन करते हैं तो उसे हुसं करते हैं कुछ लिए घाल दीन sic करने के लिए रॉर कर ने के लिए कि आप घूड़ मुंधक करते हैं तो पूछ की अना-म्राइब करते हैं और क 온 को कि हार है एक हले तो तो कंप्यूटर से कनेट करने के लिए हम किलिकेल पुर्ट का पुर्योंग करते हैं तो उम्मीद करते हैं यह आपको स्क्रीन दिख रही होगी यहां पे सभी पॉर्ट आपको दिख रहे होगे देखेगा यहां के जो है साउंड से रिलेटेड है जिसमें आप मायक आडियो इ होतेब्स के यहां बेलोंग सब्सक्राइब करएं। आप टमटर से कोई हर्ड ऐसे करना चाते तो अठेच कर सब्सक्राइब blij Meer Zhang भास जो मदर बोर्ट होते जो थोड़ा सा महेंगे मेंस होते हैं पत कॉशच्चनेक्टर दर्थे भाकि सब आपको सारे पोड्रेटन हीमिलें यूच्छ पॉड्र मिलेंग़ को यूज उपकर यह हो जाता है इसलिः बहुत कम देखने को मिलता है तो बहुत सारे देदेते हैं अब यहां पर देखेगा आपका क्या है अप्टिकल डिजिटल आडियो और पुट फिर यहां पर क्या है देखेंगा हें ह upp है दिस्प laquelle यहां पर लगा हुआ है यह देखेंगा दिवे का यह दिस्पलें नो को देदीटर करें ठीक वॉड और मॉस दोनों को लिक्स करकर दो लिदेदे रहो हों गया आद wolves अदैगार फिर प्यांट जील जत्व करती रहोगे वह से इतनने और हैं रोगे हैं करते हैं तो बेसिक जानकारी आपको उम्मीद करते हैं और कल से हम लोग इसके जो एडवांस टेक्नोलोजी है उन पर हम लोग चर्चा करेंगे ठीक है तो सीरियल पोड का उद्देश किसके लिए किया जाता है कुछ मुख के उपयोग है तो सीरियल पोड का उपयोग किस सीरियल पोड का मुख्य प्योग डेटा संचार के लिए होता है जैसे कंप्यूटर से प्रिंटर मॉडम या अन्य करोडों के बीच में डेटा तांस्पर करना हो ठीक है तो सीरियल पोड से हम प्रिंटर भी कर सकते थे और ओल्ड समय के जो मॉडन थे मॉडम थे यानि की ने तो इसे हाड़ियर के बारे में पढ़ना है तो थोड़ी सी जानकार इसक बारे में हमें होनी चाहिए ठीक है ठीक है ठीक है ठीक है ठीक है तो पुराने समय में हम नेटवर्क का यूज करते थे करने के लिए हम बहुं सारी ट是我 यूस्ट आपको आपको बहुं सारे पोल नीचे आपको सीरियलप या लगसे वह क्या करते है अगर को अगर 뭐टिफ़ाइब करते हैं क्योंकि उनको नेटवर्किंग केवल कनेक्ट करनी होती है तो नेटवर्क और अच्छा के लिए भी हम उनका यूज करते थे जैसे करने के लिए तो देखेगा कंप्यूटर का नियूज करते हैं तो यहाँ पर कंप्यूटर को नियंतरड करने के लिए किया जाता था जैसे robotics robotics computer थे जैसे बहुत सारी company होती हैं जिसमें food processing में मालेते हैं कि filter करना है और data को क्या filter करना है packaging करना है तो यह सभी क्या चीजे होती है food processing में हम लोग यूज करते हैं तो यह सभी क्या है एक process computer के माध्यम से होता तो जो आहां कर रहे होते हैं रिजा होती है तो उनको लिए साथ में संचार करने के लिए हम सीरियलad का प्रयोग करते थे आगे किया है कि पुर्ट का क्यों के व्यूध रसका है कि आज करियोग काफी कम हो गया है कि अधिकांस व्यूश्भी नेटवर्क लिए से कनेक्ट हो जाते हैं ऑग़ाना के परकार करने के नो क्या होगा authority ज्यादा पैसा आप को खर्च करना पड़ेगा जब आप computer को बेचेंगे तो computer भी क्या होंगे महंगे होंगे तो जो लोग खरीदेंगे computer तो effort नहीं कर पाएंगे ठीक है तो आप जैसे जितने भी चीज़े हैं अगर एक ही टाइप के port से connect होना शुरू हो जाएं जैसे आपके वरतमान समय में लगबख सारी चीज़े USB port से connect हो रह इसमें technology भी बढ़ा रहें दिरे दिरे इसी को अप्ग्रेड करते जाएंगे और क्या होगा स्पीड बढ़ाते जाएंगे दिसे फोर वर्जन USB 3.0 कितना हो गया दस गीगाहर्ट और USB 4.0 चालिस जीबी पर सेकेंड की स्पीड हो गए ठीक है तो इतनी तेस से हम क्या कर रहे है आगे क्या कह रहा है कि बारे यहां पर कर लिजेगा पैरलर पोर्ट तो पैरलर पोर्ट के बारे में क्या कर रहा है अइस थी कि इसको पैरलर कर लिजेगा तो सेम काम पैरलर पोर्ट का भी था यहां पर भी हम क्या करते थे वह करर्लेंट करते थे जैसे जैसे प्रिंटर मॉडम हाट सस्थे अध्वांश टेक्नोलोजिय अत्pelेंट अ risen पैर क्या रहे था पाटा पैरलर टेकनोलोजिय अpel प्रियुक्त करने के लिए होता है पुराने समय में प्रेंटर को पैलर पूर्ट से ही करने करते थे डेटा संचार को डेटा कम्मिनिकेशन के लिए हम किसका प्रियोग करते हैं पैलर पोड का प्रियोग करते हैं जैसे मौडम स्केनर या फिर अंतर के वल यही था सेम काम हुआ यहां पर भी करते हैं बस अंतर यह हो गया है कि जो टेक्नलोजी थी उसको हमने थोड़ा से अफग पिर हमने इसको USB 2.0 लांच किया ठीकने USes w3.0 लांच किया ठीक है अब यहांपर हमने Понाच क्या टी एक प्रकार आपकर जो पैय्लरकゃ पोर पोडिश कर थी तो सभसेते पहले होगा ठीक है पारेलर पोड़ के बाद में क्या आयगा depends कर दिए है ठीक कर दिए ठीक है ठीक है कर दिया सीरियल के बाद में अब सभी चीजे क्या हुई अब हम योस्वी से करने लगे तो यह पोड बनाने में भी समय लगता था और बनाने के साथ साथ में इनको अलग-अलग टाइप केबल बनाने पड़ती थी जिससे अलग-अलग टेविल कोश खरीजना पड़ता था लो यहां से हाड डीस्ट सेमाल लेते हम डेटा टास्पर करना था तो हम लोग यूजज करते थी कौन सा सबसे पहले अट यह था एटीये मतलब एडवास टेकनलोजी अटेजमेंट फिर हम लोगों को ने कौन से किया इसी को पैडलर यानि की पैडलर एड़ास टेक्टनलोजी अधिनमेंट पाटा पोड का प्रियोग किया फिर अभी लेटिक्नोड के लोड़ी पाट पोड भी इतना बड़ा हुआ करता था थीक है इस तरीके से पाठा के बली वा करती थी पिर इसी को और वर्जन किया सीरियल एडवांस टेक्नोलोजी अटेज्मेंट फिस साटा के बला करने लगे ठीक है फिर अगला पॉइंट आता है आपका ठीक है अगला यहीं पर बात कर लेते हैं सी मौस बैटरी क्या होती है तो सी मौस बैटरी क्या होती है यह आपके काम क्या होता है आपके कंप्यूटर में कंप्यूटर में जब डेटा हम क्या करते हैं पावर सप्लाई बादित कर देती हैं तब क्या करते हैं पावर सप्लाई पहुचाना ठीक है पावर सप्लाई पहुचाना कब जब कि हम क्या करते हैं कंप्यूटर की विद्दुत आपूर्थी क्या करते हैं कंप्यूटर की विद्दुत आपूर्थी बंद कर देते हैं ठीक है आपूर्थी आपूर्थी बंद कर देते हैं ठीक है बंद कर देते हैं लेकिन जब हमने क्या किआ क्प्योटर को पाउर सप्लाई देना बंद कर देंगे तो दिक्कत क्या होगी तो कुछ चीजे ऐसी है जिनको सही से रहना आवश्याक है जैसे आपके computer की date हो गई computer की date सही रहना आवश्यक है क्योंकि अगर date सही नहीं होगी तो computer on होगा internet connection में दिक्कत होगी तो क्योंकि यह internet connection है security related topic है तो date and time कि समय आपने use किया कि समय अपने computer भी क्या है security related है तो इसके on होने के लिए जो bios है bios को power supply पहुंचाता है और क्याहते जो ाफ की date and time होती है be times time होता है टाइम को क्या करता है डलेट टाइम को सही करता है ठीक है सही रखता है ठीक है जब computer आतोत आपूर्थी बंद हो जाती है तब क्या करता है यह power supplyulpiğ टती कावर, सब्सक्राइब करने के लिए करेक्ट रखने के लिए इसका फुल फॉर्म क्या होता है तो फुल फॉर्म होता है कंप्लीमेंटरी होता है कंप्लीमेंटरी होता है कंप्लीमेंटरी होता है यहां से प्रस्ट बुसकता है तो स्वी आउस बैट्री का का मोता है कि को करना जो कंप्चूटर में आप पूरतर बंद कर देते हैं तो जो पावर सपन słui बंद हो जाती है तो उसमें चलता रहता है तो उसको पाघ्र सप्लाई देने के लिए इसका पुरियोग करते हैं और कहां पर लगी होती है आपके मदर बोर्ड पे लगी होती है ठीक है इसका फुल फॉर्म क्या पूछता है तो अगला आपका टॉपिक क्या है बायूस ठीक है तो आपका सबसे पहले बात करेंगे हैं मदर बोर्ड की ठीक है तो लोग यहां पर बायूस के बारे में चर्चा करेंगे तो बायूस क्या होता है बायूस के बारे में हम लोग चर्चा करेंगे सबसे पहले आपका क्या होता है यहां पर मदर बोर्ड होता है ठीक है और इस मदर बोर्ड पे एक छोटी सी चिप लगी होती है इस चिप को हम क्या बोलते हैं बताईएगा इस चिप को हम बोलते हैं क्या रोम बोलते हैं क्या बोलते हैं रोम बोलते हैं रोम का क्या होता है बताईएगा रीड ओनली मेमोरी क् पर आपके क्या लगी होती है रोम लगी होती है इसी व्यूम में क्या होता है आपका बायोस नाम का क्या होता है प्रोग्राम होता है जिसका काम क्या होता है इसे हम क्या बोलते हैं इसी को हम क्या बोलते हैं फश्ट प्रोग्राम मतलब आपके कंप्यूटर में सबसे पहला रन होने वाला प्रोग्राम कौन होता है बायोस प्रोग्राम होता है ठीक है इसी का एक सब प्रोग्राम होता है सब प्रोग्राम का मतलब क्या होता है सब प्रोग्राम होता है जिसका मतलब होता है क्या जिसे हम किस नाम से जानते हैं पोस्ट के नाम से जानते हैं ठीक है तो पूस्टा है चलिए बहुत डिस्टरब हो रहा है आपके क्लास में ठीक है रत्स्वास्त सही नहीं है कोई बात नहीं पढ़ेंगे पढ़ना है अराल में ठीक है वैसे दो दिन आपकी तो चलिए हम लोग बात कर रहे हैं तो इसका एक कोश्ट मनता है इसका क्या होता है तो फुल फॉर्म होता है इसका बेसिक इन्पूट आउट्पूट सिस्टम क्या होता है बेसिक इन्पूट से पोश्ट का होता है तो इसका मतलब होता है आप यहां पर इस अभिज्द हों टीक है कि रखांग गया है यहां पे धिल उन्मरory यह हो गया यहां पर माउस रखांग हो ति hai माउस रखांग हो गए यहां नहीं निलतल से लगी है , एया ओक यूचरा यूच तो आपका क्या लगा है। लगी है एच डीडी लगी है और या लगा है सीडी ड्राइब ददिय दिया घंति कि रॉमल लगी है अब यहां पर क्या होता है इन सभी चीजों को अब फिर क्या लगी मैं सलॉड की और और भी कोई devices लगी हुई है तई और जितने उपकरण होते इन सभी उपकरण को चिक करता है कि आपके computer से कौन-कौन से computer कौन-कौन से device connected हैं और कौन-कौनी devices connected हैं कौन कौन से इवाइसे प्रॉपर तरीके से काम कर रहे हैं कौन-कौन से सबसर LEGO करनेक्ट किया हैं इससे सबसंझ इससे रिलेटेट जो अ जानकारी होती वह किसे देता हैं आपकी इस्कृण पर देता है ठीक है और विच्वाटे कर देता है अगर कोई भी हाड वे इर में problem है किसी hardware में problem है तो क्या करेगा hardware में अगर कोई problem है तो problem को क्या करेगा बताएगा problem को बताएगा ठीक है detect करेगा detect करेगा और क्या करेगा inform करेगा ठीक है inform करेगा inform करेगा कि आपकी hardware में problem है ठीक है तो आपकी जितने आपने क्या होता है जितने विपकरर लगे होते उन सभी उपकरण की जाज करने के बारे में आपको बताता है तो मिद करते हैं चीजे समझ में आई होगी ठीक है, बहुत ही बेतरीन तरीके से, तो अब हम लोग बात करेंगे, अब यहां से हम hardware के बारे में start करेंगे, ठीक है, तो computer के बारे में आपका जो सलेबस दिया है, ठीक है, computer hardware के बारे में हमने basic जानकारी ली, computer hardware के बारे में, devices के बारे में, तो computer में दो ही चीज होती है, एक होती है, क्या hardware होती है, और दूसरी आपके क्या होती है, यहाँ पे software होती है, software होती है, तो पहली तो आपके hardware और software में हम लोग क्या पढ़ेंगे, OS पढ़ेंगे, operating system दिया हुआ है, और भी software के परकार पढ़ेंगे, जैसे system software क्या होते है, ठीक में तो हम पढ़ेंगे साथी ऑपरेटिंग सिस्टेम के बारे पढ़ेंगे अब हाडवेर में हमने क्या किया बेसिक पार्स आफ कंप्यूटर के बारे में जाना ठीक है पार्स आफ कंप्यूटर के बारे में समझा था चैप इसके बाद में हम लोग जितने वी इंपट ऊटपट डिवाईश जी ख है ठीक के इनपट और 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 क्या है आउट्पट डिवाईसे से tu deres इन पूट Oczę आओट डिवाईस के बारे में पढ़ेंगे और कि अ प्रूट डिवाईस मेर जहां पर आप क्या क्या आनेगरी साथ में लोग सब्सक्णार में लोग क्या पढ़ेंगे यहां पर में मोरी यूनिक पढ़ेंगे ठीक है अब यह अलग अलग दिए जैसे इन-पूट ने में क्या क्या आती है जितनी भी आपकी इंपूट डिवाइस से क्या होती है बताईएगा इंपूट डिवाइस के अंतर का जितनी भी हमारी डिवाइस हो गया जैसे कीबॉड हो गया ठीक है कीबॉड हो गया माउस हो गया इसकैनर हो गया इसकैनर हो गया और क्या हो गया विब तो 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 बेलेट हो घ्मिचे अगला क्या है अंस faut seo है उप्टिकल मार्क डिड़ और हो नहीं तो फिर क्या हो गज्ञत साथ नंतीक बाद भया थे कैमरा हो गया चीमरा कामरा वह वाला जिस से हम केवल only only use for use for photo click ठीक है photo click जिसमें हम केवल photo click करते हैं वो camera ठीक है साथ साथ में आप जब देखते होंगे इस तरीके से साधी विया में देखते होंगे जिसमें output भी प्राफ्ट होता है वह input output बहुत रिवाइस में आता है ठीक है फिर क्या होगा बताईएगा यह हो गया ठीक है टचस्क्रीज ठीक है touchscreen भी input output बोन में आएगा इतनी तो हम चीज़े इन्पोट में पढ़ेंगे फिर क्या परकार किसे है और क्या हो गया थिक है स्पीर के साथ में क्या हो गया उसे और यह स्ट। ऑट्पूट डिवास Bluetooth प्रिंटर हो गया हो गया और वो हो गया और कोई डिवास है झालर हो गया ठीक है avorण तो पढ़ेंगे सब्सक्तों के बार में पड़ेंगे साती साथ में going हम लोग क्या पढ़ेंगे है जो memory unit मेमोरी यूनिट है आपका मेमोरी यूनिट मेमोरी यूनिट भी किसका पार्ट होता है कि यह सभी चीजिए किसमें पढने वाले हैं आपके हाड़िवर वाले टॉपिक में पढ़ेंगे है सब्सक्राइब करेंगे बस आपको क्या करना है जो क्लासेश चल नहीं उनको प्रापर तरीके से देखना है देखने के बाद में कॉंसर्ट करने के साथ साथ में आपको बहुत सारी चीज़ें ऐसी होगी जो समझ में आएंगी और उनको थोड़ा सा साथ साथ में आप यहां से भी देखेंगे तो क्या जब्यारी प्रैक्टिस के लिए एक बात और बता प्रेक्टिस में भी दो प्रकार की होती है मिक्स प्रेक्टिस ज्यादा इंपोर्टेंट करता है ठीक है तो है ही लेकिन साथ साथ में क्या है मिक्स प्रेक्टिस से ज्यादा बढ़िया कॉंसर्ट बिल्ड होता है और मिक्स प्रेक्टिस से हमारे ज्यादा पता चलता है कि हम कि को आप का माइन कर देंगे तो आपका 100% हो जाएगा ठीक है 100% जो है आपको रिजल्ट लाने के लिए थेयोरी प्लस प्रक्टिस दो ना करना पड़ेगा तो मिलते हैं हम अगली क्लास में तब तक के लिए सभी को नमस्कार जैहिंग जैभारत कल दस वजे मिलते हैं और यूट